इस वीडियो में बताऊंगा आप अपने एंडॉयड फोन का होट स्पॉट स्पीड कैसे इंक्रीस कर सकते हो तो पिर चलिए शुरू करते हैं तो पिर पहले आपको जो है मोबाइल का सेटिंग में जाना है सेटिंग में जाने के बाद आपको यह पर जो पर्सेनल होट स्पॉट सो हो रहा है इस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहां पर आपको अप्सेन मिल जाएगा सेट आप पोर्टाबल होट स्पॉट इस पर आपको क्लिक करना है ठीक है, और यहां पे आपको जो security का जो option है, अगर अगर रहता है तो फिर आपको यह second बाला option जो है WPA2PS के इसको आपको चिलिक कर लेना है, उसके बाद आपको एक password जो है यहां पे टाल देना है ठीक है मैं पहले से पासवार्ट आजेर दिया है उसके बड़ आपको यहां पर जो device identification जोब से ने यह जो defaults हो और आ इस पर आपको क्लिक करना है और यहां पे और अगर आपका portable hotspots होë होता है तो फिर आपको यहाँ पर portable hotspot से आपको जो default है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो select app band है इसको आप 2.4 पर ही रहने दो ठीक है उसके बाद आपको कह करना है उसके बाद जो उपर में जो bright sign है इस पर आपको क्लिक करके save कर लेना है ठीक है तो इस तरीके से आप जो है अपना personal hotspot speed आप इंक्रीज कर सकते हो यह setting करने के बाद आपका personal hotspot का speed जो है ज़रूर इंक्रीज होगा क्यूंकि मैं यह try किया क्यूंकि जाओमी के phone पे जो setting है device identification पोर्टबल hotspot पे रहता है तो पिर आपको इसे portable hotspot से default set कर लेना है ठीक है उसके बाद आपको यहां पर जो राइट बटन है राइट साइट पे इसका आपको save कर लेना है क्लिक करके और इसके बाद आप try करके मुझे comment section में जरूर बता दीजिएगा आपका personal hotspot का speed increase हुआ है या फिर नहीं है ठीक है तो फिर वीडियो में वैस इतना ही है वीडियो अगर आपको फसंद आया तो फिर जरू लाइक कर दीजिएगा और मेरे चनल को अगर आपने देख सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर जरू सब्सक्राइब कर लिजिएगा और अगर आपका कोई question ओ तो नीचे comment box पर comment कीजिए मैं जरूरां सदूना thanks for watching